नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं JUSTICE LEAGUE WAR के बारे में। ये फिल्म 2013 में रिलीज हुई JUSTICE LEAGUE Flashpoint Paradox का डायरेक्ट सीक्वल है, जिसके बारे में मैंने काफी टाइम पहले वीडियो बनाई थी और अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखी तो ऊपर आई बटन पे आ रहे लिंक पे जाके उस वीडियो को देख सकते हो। उस फिल्म में हमने देखा था कि फ्लैश टाइम में पीछे जाके अपनी मॉम को बचाने की कोशिश करता है, जिसके चलते DC यूनिवर्स की पूरी टाइमलाइन बदल जाती है और पूरी JUSTICE LEAGUE हमें एक अलग ही रूप में देखने को मिलती है। और Justice League Flashpoint Paradox movie के एंड में हमने देखा था कि बूम ट्यूब से डार्क साइड के मिनियंस यानी पैराडीमंस की एक आर्मी अर्थ पे एंटर कर रही होती है। JUSTICE LEAGUE WAR फिल्म इसी के कंटिन्यूएशन में है। तो चलिए करते हैं इस बारे में डिटेल में बात। इस वीडियो को शुरू करने से पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबाएं ताकि कोई भी अपडेट मिस ना हो। तो इस फिल्म की शुरुआत में हमें दिखाया जाता है कि गॉथम सिटी में काफी लोगों की किडनैपिंग हो रही है और बहुत से लोगों को लगता है कि इसके पीछे बैटमैन का हाथ है, क्योंकि लोगों के सामने एक वीडियो आती है जिसमें वो किडनैपर बैटमैन जैसा दिखता है। एक रात वो किडनैपर किसी औरत को किडनैप करने की कोशिश करता है, तभी वहाँ ग्रीन लैंटर्न आ जाता है और उस औरत को बचा लेता है। उसके बाद ग्रीन लैंटर्न वापस उस किडनैपर को ढूंढने लगता है, तभी वो ग्रीन लैंटर्न पे अटैक करता है और हमें दिखाया जाता है कि ये किडनैपर और कोई नहीं बल्कि एक पैराडीमन है जो एक हाईटेक आर्मर में है। ये पैराडीमन ग्रीन लैंटर्न को मारना शुरू कर देता है, तभी वहाँ बैटमैन भी आ जाता है और पैराडीमन से पूछता है कि वो डॉग्स पे क्या कर रहा था। वो पैराडीमन बैटमैन के भी काबू में नहीं आता, तभी ग्रीन लैंटर्न अपनी पावर रिंग से पैराडीमन पे अटैक करके बैटमैन को बचा लेता है। ग्रीन लैंटर्न ने पहली बार बैटमैन को देखा था और बैटमैन से पूछता है कि क्या तुम रियल हो। बैटमैन उससे कहता है कि अपनी लाइट ऑफ करे, इससे पहले कोई उन्हें देखे। तभी वहाँ गॉथम सिटी पुलिस डिपार्टमेंट के हेलीकॉप्टर्स आ जाते हैं और इन्हें हैंड्स अप करने के लिए कहते हैं। तभी वो पैराडीमन फिर से एक बार ग्रीन लैंटर्न पे अटैक करता है, लेकिन बैटमैन ग्रीन लैंटर्न को धक्का देके बचा लेता है। बैटमैन ग्रीन लैंटर्न से कहता है कि गॉथम सिटी मेरी है, तुम अपने ग्लव्स और रिंग लेके घर जाओ। ग्रीन लैंटर्न कहता है कि मैं ग्रीन लैंटर्न हूँ और ये पूरा स्पेस सेक्टर मेरा है। ये दोनों पैराडीमंस का पीछा करते हुए एक सीवर में पहुंचते हैं और ग्रीन लैंटर्न काफी हैरान होता है जब उसे पता चलता है कि बैटमैन के पास कोई पावर्स नहीं है और वो बस एक नॉर्मल इंसान है जिसने बैटसूट पहना हुआ है। जिसके बाद ग्रीन लैंटर्न बैटमैन का मजाक उड़ाना शुरू कर देता है, लेकिन इसी बीच बैटमैन ग्रीन लैंटर्न की पावर रिंग निकाल लेता है और उससे पूछता है कि इस रिंग से क्या होता है। रिंग के निकालते ही ग्रीन लैंटर्न अपने असली रूप यानी हेल जॉर्डन में बदल जाता है। हेल जॉर्डन अपनी रिंग को वापस लेते हुए कहता है कि ऐसा तुम दोबारा नहीं करोगे और वो बैटमैन पे अटैक करता है। तभी बैटमैन उसे पकड़ता है और चुप रहने के लिए कहता है। वो पैराडीमन बॉम्ब जैसी दिखने वाली चीज को दीवार पे लगाता है और उसे एक्टिवेट कर देता है और जब ग्रीन लैंटर्न उसे रोकने के लिए आगे बढ़ता है तभी वो पैराडीमन कहता है फॉर डार्क साइड और अपने आप को ब्लास्ट कर देता है। उसके बाद ग्रीन लैंटर्न उस चीज को अपनी रिंग से स्कैन करता है, लेकिन उसे कुछ नहीं पता चलता और कहता है कि ऐसा होना इम्पॉसिबल है। ये रिंग वो सब जानती है जो गार्डियंस जानते हैं और गार्डियंस यूनिवर्स की हर चीज जानते हैं। फिर बैटमैन अपने गैजेट की मदद से पता लगाता है कि ये बॉम्ब नहीं बल्कि एक एलियन कंप्यूटर है। एलियन वर्ड सुन के ग्रीन लैंटर्न कहता है जैसे मेट्रोपोलिस में वो लड़का है। बैटमैन कहता है हाँ सुपरमैन। ग्रीन लैंटर्न बैटमैन से पूछता है कि क्या तुम सुपरमैन को जानते हो। बैटमैन कहता है कि मैंने उसके बारे में रिसर्च किया है, उसकी पावर लेवल्स काफी ज्यादा हैं। ग्रीन लैंटर्न कहता है कि ये मेरे लिए कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। वहीं दूसरी तरफ स्टार लैब्स में एक और मदर बॉक्स है जिसपे विक्टर स्टोन के पिता डॉक्टर साइलस स्टोन रिसर्च कर रहे होते हैं, लेकिन वो उसके बारे में कुछ नहीं पता लगा पाते। तभी एक साइंटिस्ट कहता है कि ये बॉक्स कुछ सिग्नल्स ब्रॉडकास्ट कर रहे हैं और ऐसे ही सिग्नल्स दो और जगह देखे गए हैं, जिसे सुन डॉक्टर साइलस कहते हैं कि इसका मतलब ये किसी से बात कर रहे हैं। तभी उनके पास बैरी एलन का फोन आता है और वो उनसे मदर बॉक्स के बारे में पूछता है। दरअसल इस मदर बॉक्स को यहाँ फ्लैश ने ही पहुंचाया था। यहाँ बिली बैटसन स्टेडियम में विक्टर स्टोन का मैच देखने पहुंचता है। विक्टर इस बात से काफी नाराज हो जाता है कि उसके पिता ये मैच देखने नहीं आए। गेम को जीतने के बाद सभी विक्टर स्टोन की तारीफ करते हैं कि उसने आज बहुत अच्छा खेला, लेकिन वो इस बात से अभी भी दुखी था कि उसके पिता उसका इतना इंपॉर्टेंट मैच देखने नहीं आए। यहाँ वो बिली बैटसन से भी मिलता है, जो बातों बातों में उसकी जर्सी को चुरा लेता है। यहाँ हमें कुछ लोग दिखते हैं जो वंडर वुमन के अगेंस्ट प्रोटेस्ट कर रहे होते हैं। ये देख डायना गाड़ी से बाहर निकलती है, जिसे देख सभी घबरा जाते हैं, लेकिन वो उन्हें शांत करती है और व्हाइट हाउस में चली जाती है। इसके बाद ग्रीन लैंटर्न और बैटमैन सुपरमैन को ढूंढते हुए मेट्रोपोलिस पहुंचते हैं, जहां सुपरमैन पहले से एक पैराडीमन से लड़ रहा होता है और उसे लगता है बैटमैन और ग्रीन लैंटर्न भी उसके साथ मिले हुए हैं और इन तीनों के बीच बैटल शुरू हो जाती है, लेकिन ये दोनों ही सुपरमैन के सामने टिक नहीं पाते। बैटमैन कहता है कि हम इसका सामना नहीं कर सकते, हमें इससे बात करनी होगी। बैटमैन को सुपरमैन की सीक्रेट आइडेंटिटी पता थी, तो वो उसे उसके रियल नाम से यानी क्लार्क केंट नाम से बुलाता है, जिसे सुन सुपरमैन उनसे लड़ना बंद कर देता है और सुपरमैन को भी पता चल जाता है कि बैटमैन ही ब्रूस वेन है। जिसके बाद ये बैटल रुकती है और ये तीनों एक साथ पैराडीमंस के बारे में पता करने में लग जाते हैं। यहाँ दूसरी तरफ एपोकॉलिप्स प्लेनेट पे डिसार्ड डार्कसाइड को बताता है कि मदर बॉक्स सुपरमैन के हाथ लग चुका है और अर्थ पे मौजूद सुपर हीरोज को उनके इन्वेजन के प्लान के बारे में पता चल चुका है, जिसे सुन के डार्कसाइड डिसार्ड को ऑर्डर देता है कि वो अर्थ पे इन्वेजन शुरू कर दे। यहाँ स्टार लैब्स में डॉक्टर साइलस अभी भी उस मदर बॉक्स पे रिसर्च कर रहे होते हैं। तभी वहाँ विक्टर स्टोन आता है, जिसके बाद इन दोनों के बीच उस फुटबॉल गेम को लेके बहस हो जाती है, क्योंकि डॉक्टर साइलस स्टोन उस मैच को देखने नहीं गए थे और इसी बीच मदर बॉक्स एक्टिवेट हो जाता है। विक्टर स्टोन गुस्से में मदर बॉक्स को उठा लेता है और कहता है कि ये चीज आपके लिए अपने बेटे से ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तभी इसमें ब्लास्ट होता है और बूम ट्यूब ओपन हो जाती है, जिसमें से पैराडीमंस की आर्मी आने लगती है। यहाँ ये तीनों पता लगाने की कोशिश कर रहे होते हैं कि आखिर ये क्रीचर्स क्या हैं और क्यों ये मदर बॉक्स को सिटी में प्लेस कर रहे हैं। तभी बैटमैन कहता है कि ये क्रीचर्स किसी बड़ी आर्मी का हिस्सा हैं, शायद जल्दी ही कोई इन्वेजन होगा। ग्रीन लैंटर्न अपनी रिंग से उस मदर बॉक्स को तोड़ने की कोशिश भी करता है, लेकिन बैटमैन उसे रोक लेता है और इसी बीच ये मदर बॉक्स भी एक्टिवेट हो जाता है। उसके बाद ग्रीन लैंटर्न, सुपरमैन और बैटमैन बूम ट्यूब से आ रहे पैराडीमंस को रोकने की कोशिश करते हैं। यहाँ डॉक्टर साइलस विक्टर स्टोन को देखते हैं जो बहुत बुरी हालत में है और उसे रेड रूम में ले जाते हैं। तो डॉक्टर साइलस उसे बचाने के लिए उस पर कुछ एक्सपेरिमेंट करते हैं और इसी एक्सपेरिमेंट की वजह से विक्टर स्टोन साइबॉर्ग बन जाता है। इसी दौरान पैराडीमंस रेड रूम में भी आ जाते हैं और विक्टर स्टोन उन्हें मार गिराता है। विक्टर स्टोन की बॉडी इनसे बैटल करते हुए अपग्रेड होती चली जाती है। तभी वहाँ फ्लैश भी आ जाता है। यहाँ पैराडीमंस व्हाइट हाउस पे अटैक कर देते हैं और वंडर वुमन अकेले ही उनसे बैटल कर रही होती है। यहाँ बिली बैटसन अपने घर के पास एक पैराडीमन को देखता है, जिसके बाद वो शज़ैम में बदल जाता है। कुछ पैराडीमंस प्रेसिडेंट के प्लेन पे भी अटैक करते हैं और प्रेसिडेंट को मारने ही वाले होते हैं। तभी वहाँ वंडर वुमन आ जाती है और उन्हें बचाती है। तभी उनका प्लेन क्रैश होने लगता है तो सुपरमैन उन्हें आके बचा लेता है। यहाँ साइबॉर्ग अपने आप को देख के परेशान होता है कि ये उसके साथ क्या हो गया और वहाँ से चला जाता है। साइबॉर्ग को वहाँ से जाते वक्त एक पोर्टल दिखता है जिससे उसकी बॉडी कनेक्ट हो जाती है और उसे एपोकैलिप्स में मौजूद डार्क साइड और उसकी आर्मी दिखती है। वो उस मदर बॉक्स को अपने पास रख लेता है। तभी वहाँ एक पैराडीमन आके गिरता है, जिसे बिली बैटसन यानी शज़ैम लेके आया है और वो विक्टर स्टोन को इस हालत में देखकर हैरान हो जाता है। यहाँ ग्रीन लैंटर्न और बैटमैन पैराडीमन से लड़ते हुए परेशान हो जाते हैं। तभी एक और बूम ट्यूब ओपन होती है और बहुत से पैराडीमंस दोबारा वहाँ आने लगते हैं। तभी इनकी मदद के लिए वहाँ फ्लैश भी आ जाता है और ग्रीन लैंटर्न उसे देख के काफी खुश होता है। फ्लैश भी बैटमैन को देख के काफी हैरान होता है और कहता है कि it's an honour to meet you sir Batman. Batman कहता है कि मैंने सेंट्रल सिटी में तुम्हारा काम देखा है, तुम काफी अच्छा काम कर रहे हो। तभी वहाँ सुपरमैन और वंडर वुमन भी आ जाते हैं और वंडर वुमन सिंगल हैंडेडली बहुत से पैराडीमंस को अकेले मार गिराती है, जिसे देख ग्रीन लैंटर्न काफी इंप्रेस हो जाता है। इतने में ही वहाँ साइबॉर्ग आता है, जिसे देख वंडर वुमन को लगता है कि ये पैराडीमंस के साथ ही है और वो उस पर अटैक कर देती है, लेकिन उससे पहले ही साइबॉर्ग का डिफेंस सिस्टम वंडर वुमन पे अटैक कर देता है। इसके बाद सुपरमैन साइबॉर्ग पे अटैक करने वाला होता है, तभी फ्लैश उसे रोक लेता है और कहता है कि ये इनके साथ नहीं है, मैंने इसे स्टार लैब्स में देखा था। इसके बाद वहाँ शज़ैम भी आ जाता है और कहता है कि वो साइबॉर्ग के साथ है। ग्रीन लैंटर्न साइबॉर्ग से पूछता है कि तुम कौन हो। साइबॉर्ग कहता है कि मैं कौन हूँ ये बात मैटर नहीं करती, बल्कि मैं क्या जानता हूँ वो ज्यादा जरूरी है। बैटमैन कहता है कि तुम क्या जानते हो। साइबॉर्ग बताता है कि उसने उनकी टेक्नोलॉजी से बात की है और उनका प्लान जानता है और उन्हें बताता है कि उनका प्लान अर्थ को टेराफॉर्म करने का है। तभी वो देखते हैं कि पूरी सिटी में कुछ मशीन्स आ चुकी हैं और बहुत से पैराडीमंस हैं जो लोगों को अपने साथ ले जा रहे हैं। तभी बैटमैन कहता है कि ये किसी को मार नहीं रहे बल्कि लोगों को हार्वेस्ट कर रहे हैं, मतलब ये नॉर्मल लोगों को पैराडीमंस में बदल रहे हैं। इसके बाद वहां एंट्री होती है डार्क साइड की। सुपरमैन कहता है ये देखने में इतना स्ट्रांग नहीं लग रहा। तभी एयरफोर्स के कुछ प्लेन्स डार्क साइड पे मिसाइल लॉन्च करते हैं, जिनसे डार्क साइड को कोई फर्क नहीं पड़ता और वो अपनी ओमेगा बीम से एक सेकंड में ही उन्हें मार गिराता है। ये देख ग्रीन लैंटर्न उस पर अटैक करता है, लेकिन उस पर ग्रीन लैंटर्न की पावर्स का कोई असर नहीं होता। यहाँ तक कि शज़ैम की लाइटनिंग का भी डार्क साइड पे कोई असर नहीं होता। सुपरमैन भी डार्क साइड पे अटैक करता है और उसके पंचेस डार्क साइड पे थोड़ा बहुत असर करते हैं, जिसके बाद डार्क साइड अपने दोनों हाथों को जमीन पे मारता है, जिससे एक बहुत स्ट्रॉन्ग शॉक वेव निकलती है और आसपास तबाही मच जाती है। जिसके बाद डार्क साइड अपनी ओमेगा बीम से सुपरमैन और फ्लैश पे अटैक करता है। डार्क साइड ओमेगा बीम को इन दोनों पे लॉक कर देता है। फ्लैश उससे बचने के लिए पैराडीमंस के बीच से निकलता है और बच भी जाता है और एक बीम सुपरमैन का पीछा कर रही होती है और उस बीम से सुपरमैन अनकॉन्शियस हो जाता है, जिसके बाद एक पैराडीमन उसे लेके एपोकलिप्स पे जाने लगता है, जहां उसका वेट डिसाइड कर रहा होता है। फ्लैश पूरी टीम को बताता है कि वो सुपरमैन को ले गए हैं। ये सुन के ग्रीन लैंटर्न उसे बचाने के लिए उड़ता है, लेकिन बैटमैन उसे रोक लेता है और कहता है कि तुम्हारा हाथ फ्रैक्चर हो चुका है, तुम उसे नहीं बचा पाओगे। लेकिन वो उसकी बात नहीं मानता। बैटमैन अपना मास्क हटा के उसे अपने बारे में बताता है कि उसका नाम ब्रूस वेन है और कैसे उसके पेरेंट्स का मर्डर हुआ और क्यों वो बैटमैन बना। ग्रीन लैंटर्न कहता है कि ये सब वो उसे क्यों बता रहा है, तो बैटमैन कहता है कि ये प्रॉब्लम मुझसे और तुमसे काफी बड़ी है, तो इस प्रॉब्लम पे फोकस करो और बाकी टीम के साथ रीग्रुप हो जाओ। और बैटमैन वहां पड़े सिविलियन के कपड़े पहन लेता है ताकि किसी को ना पता चले कि वो बैटमैन है और कहता है कि डार्क साइड को बिजी रखना जब तक मैं वापस ना आ जाऊं। ग्रीन लैंटर्न पूछता है कि तुम कहाँ जा रहे हो, तो बैटमैन कहता है कि हम सुपरमैन के बिना नहीं जीत सकते। इतने में एक पैराडीमन उसे उठा के ले जाता है, जिसके बाद बैटमैन भी एपोकैलिप्स पे पहुंच जाता है। बैटमैन मौका मिलते ही पैराडीमन को मार गिराता है और देखता है कि वहां बहुत से लोगों को ट्रांसफॉर्म किया जा रहा है। डिसार्ड अपनी लैब में सुपरमैन को एक सुपर पैराडीमन में बदलने की कोशिश कर रहा होता है। तभी वहां बैटमैन आता है और डिसार्ड को रोकने की कोशिश करता है। डिसार्ड कहता है कि ये प्रोसेस शुरू हो चुका है, जल्दी ही तुम्हारा प्लेनेट डार्क साइड के अंडर होगा और वो कुछ पैराडीमंस को वहां बुला लेता है। बैटमैन सुपरमैन पे चल रहे उस प्रोसेस को बंद कर देता है और जब डिसार्ड वहां से बच के भागता है तभी सुपरमैन उसके साथ साथ सभी पैराडीमंस को भी मार डालता है, लेकिन वो बैटमैन पे भी अटैक कर देता है। डार्क साइड को हराने के बारे में प्लान बना रही होती है। उनका प्लान डार्क साइड को अंधा करने का होता है ताकि वो अपनी ओमेगा बीम यूज ना कर सके, लेकिन वो सभी मिलके भी डार्क साइड को ज्यादा कुछ नहीं कर पाते। कुछ देर बैटल होने के बाद वंडर वुमन अपनी स्वॉर्ड से डार्क साइड की एक आंख फोड़ देती है, जिसके बाद वो और भी गुस्सा हो जाता है और वंडर वुमन को बुरी तरह मारने लगता है और वो इतना फास्ट होता है कि फ्लैश की मूवमेंट्स को भी आसानी से कैच कर लेता है। उसके बाद ग्रीन लैंटर्न, साइबॉर्ग और शज़ैम एक साथ उस पर अटैक करते हैं, लेकिन वो किसी के काबू में नहीं आता। जिसके बाद वंडर वुमन अकेले ही उसे मारती हुई सिटी से ऊपर ले आती है और पूरी टीम उस पर एक साथ अटैक करती है। उसके बाद फ्लैश उसकी दूसरी आंख भी फोड़ देता है और शज़ैम फाइनल ब्लो देता है और डार्क साइड बेहोश होकर नीचे गिर जाता है, लेकिन उसके बाद वो फिर से उठता है और हमला कर देता है। तो साइबॉर्ग कहता है कि हमें इसे वापस इसके प्लेनेट पे भेजना पड़ेगा और अपने आप को मदर बॉक्स से कनेक्ट करने की कोशिश करता है, जिसके बाद वो बूम ट्यूब ओपन कर देता है जिसमें सभी पैराडीमंस वापस खींचने लगते हैं। यहाँ एपोकैलिप्स पे सुपरमैन बैटमैन पे भी अटैक कर देता है क्योंकि उस पे अभी भी उस ट्रांसफॉर्मेशन का असर है और बैटमैन उसे समझाने की कोशिश कर रहा होता है। यहाँ अर्थ पे बने इन पोर्टल्स को डार्क साइड रेजिस्ट करता है, तभी शज़ैम उस पर लाइटनिंग यूज करता है ताकि वो बूम ट्यूब में चला जाए, लेकिन डार्क साइड बिना अपनी आंखों के भी शज़ैम को पंच करता है और उसे मारने वाला होता है। तभी वंडर वुमन अपने लाशों से उसके हाथ को रोक लेती है, जिसमें फ्लैश भी उसकी मदद करता है और डार्क साइड कहता है कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई, मैं डार्क साइड हूँ। तभी बूम ट्यूब में से सुपरमैन आता है और उसे जोर से पंच करते हुए कहता है कि मुझे फर्क नहीं पड़ता। सुपरमैन अपनी लेजर बीम से उसकी इंजर्ड आईज को और भी डैमेज कर देता है। ये सभी डार्क साइड को बूम ट्यूब में धकेलने की कोशिश करते हैं और साइबॉर्ग बूम ट्यूब को बंद करने के लिए मदर बॉक्स से कनेक्ट करने की कोशिश करता है। तभी वो मदर बॉक्स एक्सप्लोड हो जाता है। डार्क साइड एक बार फिर बूम ट्यूब से बाहर आके सबको अलग फेंक देता है, लेकिन अचानक बैटमैन अपने गैजेट को उसकी चेस्ट पे लगा देता है, जिससे वो वापस बूम ट्यूब में खींचने लगता है। लेकिन साइबॉर्ग मदर बॉक्स में पावर कम होने की वजह से उसे बंद नहीं कर पाता, तो डार्क साइड वापस बाहर आके टीम से फाइट करने लगता है। साइबॉर्ग कहता है कि उसे हाई पावर की जरूरत पड़ेगी, जिसके बाद शज़ैम उसे अपनी थंडरबोल्ट से पावर देता है। इसके बाद साइबॉर्ग बूम ट्यूब को बंद कर देता है और डार्क साइड वापस एपोकैलिप्स पे पहुंच जाता है। लेकिन शज़ैम ने जो पावर्स यूज करी थी उसकी वजह से वो बिली बैटसन के रूप में आ जाता है और बेहोश होकर नीचे गिरने लगता है, लेकिन साइबॉर्ग उसे बचा लेता है। बिली बैटसन कहता है कि किसी को उसकी सीक्रेट आइडेंटिटी ना बताए। उसके बाद साइबॉर्ग एक बार फिर बूम ट्यूब ओपन करता है और अर्थ से गायब हुए लोगों को एपोकैलिप्स से वापस ले आता है। बैटमैन कहता है कि हम डार्क साइड को वापस आने से कैसे रोक सकते हैं। साइबॉर्ग कहता है कि सभी मदर बॉक्सेस जल चुके हैं और वंडर वुमन कहती है कि इसका मतलब वो जल्दी वापस नहीं आ पाएंगे। बैटमैन कहता है कि ये सिर्फ एक शुरुआत है। वहां मौजूद सभी सिविलियंस उनके लिए चीयर करने लगते हैं। उसके बाद प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका पूरी टीम को उनकी हेल्प के लिए ऑनर करते हैं और ये सभी आपस में बातें कर रहे होते हैं कि उन्हें टीम में काम करना चाहिए या नहीं। तभी शज़ैम कहता है कि हमारी टीम का नाम सुपर सेवन होना चाहिए और ये फिल्म यहीं खत्म हो जाती है। इसके बाद हमें इसके एंड क्रेडिट सीन में दिखाया जाता है कि एक सबमरीन पानी में से निकलती है जिसके ऊपर ओशन मास्टर अपने किंग की डेड बॉडी को लेके खड़ा होता है और कहता है कि सरफेस पे रहने वाले लोगों ने हमारे किंग को मार दिया है, जिसका हिसाब इन्हें देना पड़ेगा। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। Thank you.